माननीय प्रधानमंत्री जी, मेरा आपको नमस्कार। मेरा नाम भारती नारायण रन, मैं कावनई गांव से हूँ, जहाँ पे भगवान श्री राम जी का मंदिर है। यह कुंभ मेले का आद्य स्थान है। मैं Eklavya model residential school Pimpri Sadho में तहसील इगतपुरी, जिला नासिक, नौवीं कक्षा में पढ़ती हूँ।
भारती जी, तुम इतना हिंदी बढ़िया बोलती हो, कैसे बोलती हो?
<laughs> थैंक यू सर जी।
ये क- कोण आहेत तुमच्या बरोबर? कोण आहेत तुमच्या बरोबर?
स्कूल में हम सीखे हैं।
कोण आहेत?
मेरे मेरे पिताजी है, मेरी माँ है, मेरा बड़ा भाई और मैं हूँ।
वाह, अच्छा, आप कौन से स्कूल में पढ़ती हैं?
मैं मैं Eklavya model residential school Pimpri Sadho में पढ़ती हूँ।
अच्छा, आपके स्कूल में क्या क्या सुविधाएं हैं?
हमारे स्कूल में हमें अ, खे, खेलने के लिए, खेलने कूदने के लिए बड़ा मैदान है, रहने के लिए हॉस्टल है और खाना अच्छा आता है, इसलिए हमारी सेहत अच्छी रहती है।
तो तुम्हारा भारती बेटा, तुम्हारा गांव कितना दूर है?
और हमारे
ये तुम्हारी स्कूल से गांव कितना दूर है?
पंद्रह किलोमीटर है।
तो तुम हॉस्टल में रहती हो?
जी सर।
तो सैटरडे संडे घर चली जाती होगी?
नहीं सर, हम हॉस्टल पे रहते हैं।
पूरा समय, सातों दिन?
जी सर।
तो छुट्टी कितने महीने के बाद मिलती है?
हमें छः महीने के बाद।
तो मम्मी की याद नहीं आती?
<laughs> आती है, पर वह शिक्षक बहुत अच्छे हैं, समझदार, हमें समझ लेते हैं, इसलिए हमें याद नहीं आती है मम्मी पापा की।
अच्छा, आप इतना सारी बातें बताती हो तो आपका सपना क्या है, क्या बनना चाहती हो?
सर, मैं आईएएस ऑफिसर बनना चाहती हूँ।
आईएएस?
जी सर।
फिर तो हम सबको सलाम करनी पड़ेगी तुझे,
<laughs>
हैं? देखिए, बहुत बड़ी बात की है आपने। ये अच्छा, आपके मन में विचार कहाँ से आया, ये मन कैसे कर गए आपको आईएएस बनने का?
मुझे मेरे बड़े भाई से प्रेरणा मिली है और वो छठी कक्षा से बारहवीं कक्षा तक इमारत स्कूल में पढ़ा है और वो अब अ, पढ़ा रहा है स्कूल के बच्चों को।
तो ये बड़ा भाई सिखाता है कि मैं तो आईएएस नहीं बन पाया, तुझे बनना पड़ेगा, ऐसा करता है
जी। <laughs>
क्या? क्या होता क्या है?
जी सर।
आपका बहन भाई का झगड़ा होता होगा।
<laughs> जरूर होता है सर।
हाँ, तो कौन जीतता है लड़ाई में, कौन जीत जाता है?
मैं ही जीतती हूँ, मेरा भाई माघारी ले जाता है।
अच्छा। अच्छा भारती जी, क्या आपके परिवार में कोई और है जो एकलव्य स्कूल गया है?
अ, मेरा भाई बड़ा भाई है।
वो, वो एकलव्य स्कूल गया?
जी सर।
और गांव में कितने लोग होंगे जो एकलव्य में पढ़ते होंगे?
उम, दोन तीन बच्चे हो गए।
अच्छा, दोन तीन। अच्छा, तुला माहीत आहे ना मी आला होता न- नवसारीला?
जी सर।
नाशिकला आलो होतो, तुझ्या तुला माहीत आहेत का?
नासिक। जी सर, पता है।
हाँ। अच्छा, जरा पांडुरंग जी को बात करने के लिए दीजिए।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी नमस्कार।
नमस्ते।
मेरा, मेरा नाम भाऊ साहेब पांडुरंग रन है। मैं कावनई का रहने वाला हूँ। मैंने छठी से लेकर बारहवीं तक सीबीएसई बोर्ड के स्कूल में, एकलव्य रेसिडेंशियल स्कूल में पढ़ाई की है। बाद में ग्रेजुएशन करके अभी मैं, अ, आश्रम स्कूल में पढ़ाता हूँ सर।
अच्छा, ग्रेजुएशन कहाँ पर किया?
ग्रेजु-, ग्रेजुएशन भी नासिक में ही किया सर।
नासिक में किया।
यस सर।
अच्छा भाऊ साहब, क्या आपने अपने गांव में दूसरे बच्चों को भी पढ़ने के लिए प्रेरित किया है?
जी सर, हमारे यहाँ हमारे समाज के जो, अ, लोग हैं जो बाहर गांव में जाते हैं काम करने के लिए, लेकिन मैं हर वक्त उनको बोलता रहता हूँ कि हमारे लिए बहुत सारी सुविधाएं हैं, रहने के लिए हॉस्टल है, अच्छा स्कूल है, बड़ा स्कूल है और हम अच्छा पढ़ाई करेंगे तो बहुत बड़े अफसर बन जाएंगे। और मैंने दो तीन बच्चों को प्रेरित किया है और उनका एडमिशन भी एकलव्य स्कूल में हुआ है सर।
अच्छा, इतने सारे योजनाएं भारत सरकार चला रही है, खास करके आदिवासी परिवारों के लिए चला रही है, तो कौन-कौन सी सुविधाएं वहां मिली हैं?
जी सर, हमें प्रधानमंत्री जनमन योजना के अंतर्गत आवास योजना मिली है, आवास मिला है और आज आप, आपके तरफ से नब्बे हजार रुपये किस्त के रूप में मिलने वाले हैं। और इसके साथ-साथ हमें शौचालय और उसके साथ-साथ मनरेगा के साथ हमें, अ, रोजगार भी उपलब्ध करा, करा रहे हैं।
और हमारे घर में बिजली आती है, उज्ज्वला गैस मिला है सर, और पानी, पीने का पानी नल भी हमारे घर में आया है, पीला रेशन कार्ड मिला है सर, और आयुष्मान भारत कार्ड भी मिला है, जिसके वजह से हम पाँच लाख तक मुफ्त में इलाज किसी भी अस्पताल में कर सकते हैं सर।
अच्छा, आप दोनों भाई बहन को मैं पूछता हूं कि समाज इतना सारा आपके लिए करता है, आप समाज के लिए क्या करते हैं?
जी सर। जी सर।
कोई विचार आता है मन में?
जी सर, मैं तो, मुझे तो एक शिक्षक बनना था और मेरी ऐसी प्रेरणा है, मेरी ऐसी इच्छा है कि मैं हर एक विद्यार्थी को पढ़ाकर देश के हर एक कोने में पहुंचा दूं, मेरे समाज का हो या पूरे भारत देश का हो, और वह एक बड़ा अफसर बन के भारत का विकास करे।
वाह। अच्छा, भाव साहब, ये ये जो मैं नासिक आया था और मंदिर में मैंने सफाई का काम किया था,
जी सर। जी सर। जी सर।
वो क्यों किया था?
सर, हमारी एक श्रद्धा रहती है और श्रद्धा के वजह से आप पू-, पूरी तरह उसमें लीन होकर वो काम कर रहे थे सर।
नहीं, मेरा संदेश है, क्या मालूम है?
और उसके साथ सर स्वच्छता, स्वच्छता अभियान आपने चलाया था, उसका संदेश देना चाहते थे सर।
नहीं, अभी मैंने कहा है कि मकर संक्रांति से 22 तारीख
जी सर।
सभी मंदिरों की सफाई सब लोगों ने करनी चाहिए, पूरा गांव निकलना चाहिए। ये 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 आप लोगों को संदेश मिला है?
जी सर। हाँ सर, मिला है सर।
तो आपके गांव में या आपके विद्यार्थी अपने अपने गांव में करेंगे?
जी सर, बिल्कुल करेंगे सर।
चलिए, आप दोनों से बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा और आप एक बहुत सपने देख रहे हैं, उज्जवल भविष्य के लिए मेहनत कर रहे हैं। मेरी तरफ आप दोनों को बहुत बहुत आशीर्वाद और आपके माता पिता को भी प्रणाम, क्योंकि वो आपको पढ़ाते हैं, आपको आगे ले जाने के लिए मेहनत करते हैं।
सर,
और इतनी बड़ी संख्या में इस कार्यक्रम में जो लोग आए हैं, मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं। मुझे विश्वास है कि भारती अपने लक्ष्य को जरूर हासिल कर लेगी, लेकिन इसके लिए आपको लगातार मेहनत करनी होगी।
सर, इस हमारा जी सर।
हमारी कोशिश है,
सर, हमारा भविष्य बनाने के लिए आपको हमारे तरफ से हम दोनों भाई बहन धन्यवाद करते हैं सर।
हम सबने मिलाकर के देश के हर छोटे व्यक्ति का चिंता करनी है जी।
जी सर।
हमारी कोशिश है कि भारती और भाव साहब जैसे बच्चे एकलव्य विद्यालयों के माध्यम से अपने सपने हासिल कर सके। इसके लिए एकलव्य स्कूलों की संख्या भी बहुत तेजी से बढ़ाई जा रही है और अधिक से अधिक लोग इसका फायदा उठाएं, यही मेरी आप सबको आग्रह है, सभी बच्चों को आग्रह है।
जी सर। जी सर।
चलिए, आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं।